तस्वीरें यूक्रेन से आपको लगातार हम दिखा रहे हैं, रणनीति जो है उसकी चर्चा हम लगातार कर रहे हैं। रूस अगर ये कह रहा है कि हम यूक्रेन पर अब हमला तेज करेंगे, यानी वो जल्द से जल्द निर्णय चाहता है अब इस युद्ध का। उसने सरेंडर कहा कि सरेंडर कर दो, यूक्रेन के राष्ट्रपति ने कहा नहीं करेंगे सरेंडर, और इस वजह से थोड़ा और पेचीदा हो गया है। अब देखिए ये वो इलाके हैं जहां पर रूस ने आक्रमण किया है, रूसी सेना ने चढ़ाई की है और रूस का नियंत्रण हो चुका है। ये तीन तरह के इलाके, लाल स्टार, सफेद जगह जो आपको दिखा रहे हैं और जो नारंगी रंग आप देख रहे हैं तीन हिस्सों में। जल साहब, तेज करेंगे आक्रमण, क्या करेंगे अब?
देखिए, सबसे पहले तो तेज करेंगे जो मिसाइल स्ट्राइक्स है, जो एयर स्ट्राइक्स है।
मतलब हाँ,
जैसे पहले दिन स्टार्ट किया था, जैसे ये जितनी एरियाज है सब पे मिसाइल स्ट्राइक आज रात भर बारूद गोला बरसेगा बेशुमार।
अच्छा,
दूसरा तेज करेंगे जो कीव पे जो रेजिस्टेंस एरियाज हैं वहां बेशुमार आज रॉकेट्स, मिसाइल्स, आर्टिलरी फायर करेगी दनादन। तीसरा जो मैकेनाइज्ड कॉलम रिजर्व में है अब तक, अब तक क्या है, लीडिंग कॉलम्स है और उसके रिजर्व कॉलम्स है। अब रिजर्व्स को लॉन्च कर दिया जाएगा और जो बाकी पीछे से रिजर्व्स एक्स्ट्रा क्रिएट किए जाएंगे, तो रिजर्व कॉलम्स एकदम कीव के और चारों तरफ घूमेंगे और फिर वो क्लोज इन करेंगे कीव में।
हाँ,
और जो पैराट्रूपर्स और स्पेशलाइज्ड फोर्सेस हम कह रहे थे, अब वो स्ट्रेटेजिक टारगेट्स पे आज रात को अटैक करेंगे, डिस्ट्रॉय करेंगे।
हाँ,
और जहां पे भी प्रो प्रेसिडेंट पॉपुलेशन है, रिच पॉपुलेशन है, न्यू पॉपुलेशन है, हाँ।
हाँ,
उन, उन हाउसेस को, उन, उनको कुछ भी कहता रहे रशिया, लेकिन जो रशियन ट्रूप्स हैं आज उनकी रात को तबाही करेंगे, ताकि हाहाकार जब तक उसके घर पे नहीं पहुंचेगी प्रेसिडेंट के, तब तक ये नहीं होगा।
हाँ,
ये चार पांच चीजें रात को करेंगे तमाम एरियाओं में। जैसे आज अगर ये निकल गए तो बहुत अच्छा किया वहां से, आज बुरी तरह से वहां पे होगा रात को पूरी देर दनादन बचेगी।
हाँ, तो मतलब जो जो ज्यादा सुरक्षित इलाके हैं वो वेस्टर्न कोस्ट ही हो गया इसका,
वेस्टर्न कोस्ट पे भी आज हाई, हाई इंटेंसिटी भी, हाँ, क्योंकि मिसाइल बहुत है रशिया के पास, पूरा जो बाल्टिक से जो और मोल्डोवा से जो मिसाइल सिस्टम्स है वो करेंगे।
वहां पर भी होगा। हम्म, हाँ, विंग कमांडर शर्मा, ये प्रिसीजन बॉम्बिंग किस तरह से होती है कि ये जो सीमा है वो इस तरफ आ जाने का किसी भी एक मिसाइल का मतलब हो जाएगा नेटो का इन्वॉल्वमेंट, लेकिन आपको रखना है उसी तरफ केवल। तो ये कि, कितने प्रिसाइज बॉम्बिंग होती है और कैसे रूस के वो इक्विपमेंट कैसे हैं जो इसे कंट्रोल कर पाएंगे?
देखिए श्वेता, सबसे बड़ी बात मिसाइल्स में ये होती है कि प्रिसीजन गाइडेड म्यूनिशन जिसको हम कहते हैं, उसके अंदर कोऑर्डिनेट्स फिक्स कर दिए जाते हैं और रियल टाइम इंफॉर्मेशन के हिसाब से जो भी इनको एडवांस इंफॉर्मेशन मिलती है उस दोनों को ये मैच करते हैं और जहां पर भी वो गोला जाकर गिर रहा है, ये पूरी पोजीशंस ऑन ग्राउंड जो फोर्सेस होती हैं वो उनको कोऑर्डिनेट करती हैं और रियल टाइम इंफॉर्मेशन देती हैं।
हाँ, हाँ,
इसलिए यहां पर मेरे हिसाब से यहां तीन पोजीशंस बनेंगी। नंबर वन, आज जो भी इन्होंने एडवांस किया है जिस जिस पोजीशन पर, ये बहुत ही स्ट्रेटेजिकल लोकेशन है, यहां ये अपनी पोजीशन को कंसोलिडेट करेंगे, फोर्टिफाई करेंगे और इसको सिक्योर करेंगे।
हाँ, फोर्टिफाई करेंगे अपनी अपनी पोजीशन को जी। हाँ,
तो इसमें से जो एडवांस पार्टी है वो in coordination of the air attacks, जैसे जनरल साहब बता रहे हैं, आज रात जो है वो नाइट्स के अंदर मैक्सिमम एट्रिशन जितना भी ये फायर कर सकते हैं मिसाइल से, बॉम्बिंग से, ये पूरा डैमेज करेंगे इन एंड अराउंड कीव। और जहां से भी इनको सपोर्ट मिल रहा है ये उसको टोटल उनकी कमर तोड़ देंगे। लेकिन मॉर्निंग के अंदर आप ये पाएंगे कि वो एयर अटैक्स कम हो जाएगा और जो ह्यूमन फोर्सेज हैं, रशिया की जितनी फाइटिंग फोर्सेज हैं, वो किसी न किसी रूप में, चाहे पैराट्रूपर्स हैं, चाहे वो कमांडो फोर्सेज हैं, चाहे वो गोरिल्ला वारफेयर है, उस सारी पोजीशंस को वो यहां से कंसोलिडेट करके एडवांस करेंगे।
हाँ। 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 हाँ।
और वो युद्ध ऐसा होगा जहां पर यूक्रेन की फोर्सेज एडवांटेज पर होगी, क्योंकि ये उनका हाउस है। They know the physical locations, they know what they can do, where they can hide and from where they can fire most. ये जो पोजीशन है इसको प्रिडिक्ट करना मुश्किल है, लेकिन अगर कीव के चारों तरफ आप उनको कर देते हैं, कीव को घेर देते हैं, कीव में कुछ जा नहीं सकता है, आ नहीं सकता है, जब आप ये पोजीशन कर जाते हैं फोर्सेस की, तो फिर कीव को सरेंडर करना पड़ेगा।
तेज हमला मतलब घंटों की बात, दिनों की नहीं।
घंटों की बात नहीं, घंटों की बात, रात की बात कर रहे हैं हम।
जी हाँ, केवल रात के भीतर एकदम बमबारी, पूरा
देख, बमबारी फुली, ताकि कल सुबह तक इतना पोलराइज। देखिए, जब हाहाकार मचेगी मारियोपोल में, हाहाकार मचेगी।
जी।
अभी क्या है, आपने खरकीव को कैप्चर नहीं किया, खरकीव की पॉपुलेशन को डैमेज नहीं किया, खरकीव को आपने आइसोलेट किया।
हाँ। हाँ।
जब यहां से हाहाकार मचेगी, आखिर प्रेसिडेंट को इंफॉर्मेशन जाती है ना, मारियोपोल से हाहाकार मचेगी, जब चारों तरफ से रात को हाहाकार मचेगी तब यूक्रेनियन प्रेसिडेंट शेक होंगे और वो फिर या तो कीव से निकलेंगे या उनका मोराल गिरेगा या उन... तो ये आज रात को जहां पे भी, जैसे सुमी को आइसोलेट कर रखा है, सुमी की बम्बार्डमेंट के बाद कुछ ऐसे इलाके होंगे जो रशियन फिजिकली कैप्चर करेंगे, ठीक, कुछ बंदी बनाएंगे।
हाँ। और वाकई वाकई, और ये बात कोई हवाई बात यहां पर नहीं हो रही है, क्योंकि रशियंस ने फिजिकली कैप्चर किया है इलाकों को।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, पूरा ये कैप्चर किया है।
ये पूरा जो सफेद हिस्सा हम आपको दिखा रहे हैं, ये पूरा कैप्चर्ड एरिया है।
तो हम कह रहे हैं अब ये जैसे बिल्कुल बिल्कुल, और ये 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 आ,
और चूंकि ये रूस से लगता हुआ इलाका है, इसीलिए रूस के लिए तो ये केक वॉक।
बिल्कुल ये ये तो बिल्कुल केक वॉक था और ये तो कंसोलिडेट यहां पे इनके बेसिस ऑलरेडी बन गए होंगे।
और ये टेरिटरीज आप पहले ही आप कह चुके हैं कि भाई आजाद हो, क्रीमिया का तो निपटारा पहले ही हो चुका है, क्रीमिया से लगता इलाका आपने कर दिया।
बिल्कुल बिल्कुल पहले ही हो चुका है। ओडेसा बिल्कुल देखिए, ओडेसा बिल्कुल, क्योंकि रशियन प्रो लोग है काफी, ओडेसा भी अंडर कंट्रोल है।
हाँ।
तो ये जो इलाका है, अच्छा इन्होंने यहाँ पे अपना, जब हम कल बात कर रहे थे, चर्नोबल कंप्लीटली इनके कंट्रोल में है।
हाँ।
चर्नोबल को कैप्चर करने के बाद ही आगे गए तो
हम्म हम्म
कीव तक जा सकते हैं।
कीव तक गए। तो ये एरिया में जहां जहां पे आइसोलेट किए ना, पॉकेट को डिस्टर्ब नहीं किया था कि भाई इसको बाईपास कर जाओ, वहां पे भी रात को आज बहुत भारी गोलाबारी हुई।
हम्म।